दोस्तों, मार्च महीने में defence research and development organisation या फिर कहे तो भारत के द्वारा very short range air defence सिस्टमों के दो परीक्षण को अंजाम दिया गया। और ऐसे कैसे हो सकता है कि भारत इतने खास मिसाइल का टेस्ट को अंजाम दे और वेस्टर्न मीडिया में इसका चर्चा ना हो, खास करके ब्रिटेन के मीडिया में। दोस्तों, बेसिकली अगर देखा जाए तो बीते कुछ महीनों में ब्रिटेन के मीडिया का एक प्रमुख केंद्र बिंदु बना हुआ है भारत के हथियारों के परीक्षण। और जब भारत के द्वारा very short range air defence सिस्टमों का टेस्ट किया गया तो ब्रिटेन के मीडिया भी इसके ऊपर एक के बाद एक आर्टिकल लिखना शुरू किया। बेसिकली अगर देखा जाए तो मार्च महीने में इंडिया के defence research and development organisation के द्वारा दो टेस्ट फायर को अंजाम दिया गया और दोस्तों ये दोनों टेस्ट फायर असल में मिसाइल के जो डेवलपमेंट ट्रायल था उसका ही हिस्सा है। बेसिकली बताया जा रहा है कि ये इसके दूसरा डेवलपमेंट ट्रायल था और पहला डेवलपमेंट ट्रायल असल में पिछले साल सितंबर महीने में हुआ था। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि भारत जो ये very short range air defence system का डेवलपमेंट किया है, ये असल में एक man portable air defence system है, मतलब कंधे पे रख के फायर करने वाले सरफेस टू एयर मिसाइल है, जिसे अब अमेरिकी स्टिंगर और रशियन इग्ला मिसाइल के साथ कंपेयर कर सकते हैं। इस मिसाइल को संपूर्ण रूप से स्वदेशी तरीके से defence research and development organisation और भारत के इंडस्ट्रियल पार्टनरों के द्वारा डिजाइन और डेवलप किया गया है। दोस्तों, डीआरडीओ के बयान के मुताबिक very short range air defence system असल में फोर्थ जनरेशन के एक ऐसे हथियार है जो dual thrust rocket propulsion system से लैस है और डुअल थ्रस्ट मोड असल में सॉलिड प्रोपेलेंट के साथ काम करता है। दोस्तों, डीआरडीओ के बयान के मुताबिक इसमें मल्टीपल प्रोपेलेंट ब्लॉक का इस्तेमाल किया गया है, जिसके कारण ये वजन में हल्का होने के बावजूद सरफेस टू एयर मिसाइल के रूप में काम कर सकता है। दोस्तों, मिसाइल में जो रॉकेट थ्रस्टर और प्रोपेलेंट का इस्तेमाल किया गया, ये खास करके डीआरडीओ के द्वारा इन मिसाइलों के लिए ही बनाया गया था, जबकि दूसरी तरफ इसके अलावा इसमें डीआरडीओ के ही बनाया हुआ आईआईआर सीकर मतलब इमेजिंग इंफ्रारेड सीकर का इस्तेमाल किया गया है, जो मिसाइल के टिप में लगा हुआ रहता है। डीआरडीओ के बनाया हुआ ये जो मिसाइल है ये दो मीटर लंबा और करीब करीब 0.09 मीटर डायमीटर वाला है। यहाँ पे आपको ये भी जान के रखना चाहिए कि इसका कुल वजन 21 किलोग्राम है और ये मिसाइल काफी हाईली मैन्यूवरेबल मिसाइल है और 21 किलोग्राम में इसमें करीबन 2 किलोग्राम का प्री फ्रेगमेंटेड वॉरहेड रहता है। दोस्तों, ये वॉरहेड इतना खतरनाक है कि एक बड़े आकार के एयरक्राफ्ट को भी ये पलक झपकते ही तबाह कर सकता है। अब दोस्तों, डीआरडीओ की तरफ से ये मिसाइल तो टेस्ट किया गया है, लेकिन अब तक इन मिसाइलों को इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े में शामिल नहीं किया गया। पर माना जा रहा है कि जिस तरीके से इसके टेस्ट को लगातार अंजाम दिया जा रहा है और जिस तरीके से एक के बाद एक, एक इसके टेस्ट सभी सफल हो रहा है, इससे आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर ये मिसाइल संपूर्ण बन के तैयार हो जाएगा और फिर इसके प्रोडक्शन शुरू होगा। अब दोस्तों, इन मिसाइलों के टेस्ट से ही वेस्टर्न मीडिया में हलचल इसलिए मचा हुआ है क्योंकि प्रोडक्शन तक आते आते ये मिसाइल कई सारे वेस्टर्न देशों के हथियारों को पीछे छोड़ देगा। दोस्तों, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि भारत के द्वारा बनाया हुआ ये जो सरफेस टू एयर मिसाइल है या फिर कहे तो very short range surface to air missile है, ये केवल भारत की आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर सकता है बल्कि एक्सपोर्ट मार्केट में भी अवेलेबल हो सकता है। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में जो यूक्रेन और रशिया के लड़ाई हुआ था उसमें ही यह साबित हो गया कि आने वाले लड़ाइयों में किस तरीके से shoulder fire surface to air मिसाइलों का इस्तेमाल होने वाला है और शायद इसे देखते हुए ही डीआरडीओ की तरफ से अपने very short range air defence सिस्टमों का इतना ताबड़तोड़ टेस्ट किया जा रहा हो। दोस्तों, एक तरीके से माना जा रहा था कि shoulder fire surface to air मिसाइलों के मार्केट में केवल मात्र स्टिंगर और रशिया के इग्ला मिसाइल ही है और किसी देश को अगर इस तरीके के मिसाइलों का आवश्यकता है तो उसे आइदर अमेरिका या रशिया से हथियार खरीदना पड़ेगा। पर अब जिस तरीके से भारत के द्वारा अपने खुद के मिसाइल का डेवलपमेंट किया गया है, इससे एक बात तो ये साफ़ हो जाता है कि भारत आने वाले समय में इन देशों से और बड़े मात्रा में ऐसे हथियारों को परचेज नहीं करेगा और ना ही इन हथियारों को एक्सपोर्ट मार्केट में अकेला राज करने देगा। दोस्तों ऑलरेडी भारत कई तरीके के हथियारों को बना के एक्सपोर्ट मार्केट में उतार चुका है और भारत के हथियार एक्सपोर्ट मार्केट में आने के बाद ऐसे वेस्टर्न देशों के कंपनियों को नुकसान भी हो रहा है। और very short range air defence system market में आने के बाद आप समझ सकते होंगे कि स्ट्रिंगर जैसे मिसाइलों का हालत क्या होगा। वैसे अगर देखा जाए तो स्ट्रिंगर काफ़ी सक्सेसफुल मिसाइल तो है, लेकिन इसे कई दशक पहले बनाया गया था और हाल फ़िलहाल में इसे उस तरीके से अपग्रेड नहीं किया गया है जिस तरीके से अपग्रेशन का आवश्यकता है। खास करके मॉडर्न एयरक्राफ्टों के खिलाफ फ़िलहाल stinger missile उस तरीके से कारीगर नहीं है। अगर कोई एयरक्राफ्ट बहुत ही लो फ्लाई करता है तो stinger missile उस एयरक्राफ्ट के खिलाफ घातक तो है, लेकिन अगर एयरक्राफ्ट हाई फ्लाई करता है तो stinger missile के लिए उस एयरक्राफ्ट को मार गिराना लगभग नामुमकिन है। और दोस्तों, भारत की तरफ़ से जो very short range air defence system को निर्माण किया गया है, ये संपूर्ण रूप से आधुनिक टेक्नोलॉजी से लैस है। दूसरी तरफ़ दोस्तों, इन देशों के कंपनियों को या फिर कह तो इन वेस्टर्न देशों के मीडिया के जलन का कारण और एक भी है, और वो है भारत के द्वारा खरीदा हुआ हथियार। आप सबके जानकारी के लिए बता दूँ कि फ़िलहाल इंडियन आर्मी के पास करीबन 245 stinger missile है और करीब करीब ढाई हज़ार के आसपास इग्ला के अलग अलग वर्जन है। और भारत की तरफ़ से इन हथियारों को आज से करीब करीब दो दशक पहले परचेस किया गया था। मतलब इन हथियारों के रिप्लेसमेंट का भी लगभग समय आ चुका है और कई सारे कंपनी ये एक्सपेक्ट करके बैठा हुआ था कि भारत उन्हीं से ही फिर से इन हथियारों को परचेस करेगा। पर अपने खुद के मिसाइलों का डेवलप करके भारत जहाँ पे इन देशों को झटका दिया है तो वहीं पे दोस्तों और भी कई सारे देश ऐसे हैं जो भारत से हथियारों को परचेस कर रहा है और आने वाले समय में इन हथियारों को मतलब भारत के शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टमों को परचेस कर सकता है। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि वेस्टर्न मीडिया में भारत के very short range air defence system या man portable surface to air मिसाइलों को लेकर इतना अधिक चर्चा क्यों है? कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों आज के वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।